हाई फ्रेंड्स आइम उसकान आज मैं आपको बैटस में प्राइम & कम्पोजिट नंबर के बारे में बताऊंगी तो चलो हम अपना लेसन शुरू करते हैं तो चलो हम अपना शुरू करते हैं प्राइम नंबर्स वह होते हैं The number which is divisible by 1 and itself is called prime number वो number जो 1 से और खुद से डिवाइड हो जाए वो prime number होते हैं Example 2 2 किस-किस से डिवाइड होता है एक तो 1 से हो जाएगा और एक खुद से हो जाएगा और किसी से 2 डिवाइड होएगा? No तो एक 2 एक prime number है 3 3 भी 1 से डिवाइड हो जाएगा और 3 से डिवाइड हो जाएगा और किसी से डिवाइड नहीं होएगा ऐसी 5 और 7 5 भी 1 और 5 से डिवाइड हो जाएगी ऐसी 7, 1 और itself खुद से डिवाइड हो जाएगा और किसी number से डिवाइड नहीं होते इने का एक छोटा सा मतलब है कि वो नंबर जिनके बस दो फ्यक्टर हो the number which have exactly two factors is called prime numbers वो नंबर जिनके बस दो फ्यक्टर हो, दो से ज़्यादा ना हो जैसे example, composite number composite number वो होते है, the number which have more than two factors is called composite numbers अब ये prime numbers के उल्टे होते है, prime तो वो जिनके बस दो factors हो लेकिन अब composite वो कि दो से ज़्यादा जिसके factors हो example की 4, 4 एक 1, एक खुद, लेकिन 2, 2 से भी तो डिवाइड होते है, 2, 2 जा 4 एसी 6, 6 वन से भी होता है, 2 से भी होता है, 3 से भी होता है, एक itself, 6 से भी होता है इसमें important note क्या है, जो 1 है, वो ना तो कोई प्राइम नमबर है, क्योकि प्राइम नमबर में दो factors होते हैं, वहीं प्राइम नमबर क्हेलाएंगे, लेकिन 1, 1 के ना तो दो factors होते हैं, क्योकि एक 1 खुद से तो डिवाइड होगा, और किसी सी डिवाइड होते है 1, तो यह तो ना तो prime number हुआ और ना composite number क्योंकि composite number में तो 2 से ज़्यादा factors चाहिए होते हैं और prime में 2 तो ना ही 1 prime number है और ना ही 1 composite number है तो हम अब और कुछ important facts लेखते हैं सबसे छोटा prime number किसे कहते हैं first prime number 2 2 के बारे में एक और fact है 2 बस एक even prime number है 2 एक अकेला even prime number है क्यों अगर 2 के इसी वाए और कोई prime number हो ही नहीं सकता 168 हमारे 1 से लेके 1000 के बीच में prime number है और और first composite number और first composite number तो first composite number कौनसा होएगा 4 क्योंकि यह नहीं सकते है क्योंकि यह नहीं सकते है क्योंकि 0 यह हमारा whole number है 1 ना तो prime number होता ना यह composite number 2 हमारा prime number है 3 भी हमारा prime number है तो first composite number क्या हुआ 4 1 से लेके 100 के बीच में composite number कितने हुए 74 क्योंकि 1 से लेके 100 के बीच में हमारे prime number 25 हो गए 100 में से 25 मानस करेंगे 75 बचेंगे और 1 हमारा कुछ होता नहीं तो उसको भी मानस करेंगे 74 फिर हमारे composite number बच गए तो हम अभी इसको solve करके भी देख लेते हैं जैसे 100 हमारे digits हो गई यह 100 digits हो गई इसमें हम prime number 25 तो हम यह पर 25 को इसमें से मानस कर देंगे कितने हो हैंगे 75 75 बचे गए यह क्या हमारे composite नमोर हैंगे No क्योंकि 1 भी है इसमे 1 से लेके 100 के बीच में है न तो इसमें 1 भी मानस करेंगे यह तो आपको पता हिए अब 74 composite number हमारे 1 से लेके 100 के बीच में हो गई अब 1 से लेके 1000 के बीच में composite number यह कितने होएंगे 831 यह हमारे 1 से लेके 1000 के बीच में composite number है ओके तो होप कि आज की वीडियो आपको knowledgeable लगी होगी तो बाबाई टेक क्यार थेंक यू